हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है आरआरबी जो एएलपी टेक्नीशियन का रिजल्ट जो था, एएलपी का असिस्टेंट लोको पायलट का, वो सीबीटी टू का जो रिजल्ट था वो कैंसिल कर दिया गया है ऑफिशियली। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस पब्लिश हुआ था, जिससे पहले मैंने वीडियो आपको प्रोवाइड कराई थी कि ऑफिशियल नोट जो आपका रिजल्ट है वो अभी कैंसिल कर दिया है। अब आपका जो रिजल्ट है वो नए सिरे से जारी किया जाएगा, ठीक है। आपका जो रिजल्ट है एएलपी का वो नया जारी किया जाएगा। इस रिजल्ट को जो है कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। आपका रिवाइज रिजल्ट घोषित किया जाएगा। अब बात आती है कि जो आपका नया रिवाइज रिजल्ट घोषित किया जाएगा, क्या उसमें जो है स्कोर कार्ड बदल जाएगा, ठीक है, बदल कर आएगा, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करेंगे कितने मार्क्स बढ़ेंगे, यानी कि जो आपका नया जो रिजल्ट आएगा नया, ठीक है, उसमें जो है कितने मार्क्स बढ़ेंगे या घटेंगे, क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, घटेंगे या नहीं घटेंगे, वो हम इस वीडियो में पूरा डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। प्रूफ के साथ यहाँ पर आपको दिखाएंगे। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बता दूँ आपको, जो आपका फेल पास फेल का जो स्टेटस है वो बदलेगा या नहीं बदलेगा, यानी कि कहने का मतलब ये है कोई छात्र है वो अगर कट ऑफ के अभी जो रिजल्ट था आपका वो बॉर्डर मार्क्स पर था, ठीक है, कट ऑफ के, क्या वो छात्र पास कर दिया जाएगा या फेल कर दिया जाएगा, क्या रहेगा वो क्या नहीं रहेगा, इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिएगा फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक Technical Hindi Guruji चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो के नीचे लाल कलर का Subscribe बटन होगा। साथ ही फ्रेंड्स एक बेल आइकन आएगा उसे जरूर प्रेस करें, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स मैं RRB ALP group D NTPC all Indian government vacancy जितनी भी आती हैं, एसएससी हो आपकी, सभी के अपडेट्स मैं वीडियो के माध्यम से बताता रहता हूँ। तो चलिएगा फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन। फ्रेंड्स मैं जो भी बात आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ वो वीडियो को बिल्कुल भी ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, फिर आपको समझ नहीं आता है, फिर आप कमेंट करके पूछते हैं कि सर ऐसा होगा क्या वैसा होगा, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। देखिए जो आज नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया था ग्यारह अप्रैल को, और इस नोटिफिकेशन के बारे में पूरा पैराग्राफ मैंने पैराग्राफ वाइज पूरा आपको समझा दिया था पिछली वीडियो में, ठीक है। लेकिन इस पैरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कुछ बात जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट जो दो है, ठीक है, वो यहाँ पर बताई गई हैं। कुछ जो आपका स्कोर कार्ड है, रिजल्ट है आपका, उसमें जो है an error in answer key of few question, ठीक है, यानी कि जो आपकी आंसर की है उसमें जो है कुछ क्वेश्चनों में जो है एरर पाया गया है, यानी कुछ गलतियां पाई गई हैं। उसके बाद यहाँ पर actual score of few candidate, यानी कुछ कैंडिडेट के स्कोर कार्ड में भी एरर पाया गया है, ठीक है। तो इन सभी को देखते हुए यहाँ पर हम बात करेंगे कि आपका जो स्कोर कार्ड है क्या उसमें चेंजिंग आएगा नहीं आएगा, ठीक है, पूरा आपके सामने यहाँ पर देने वाला हूँ पूरा, ठीक है, पूरा अपडेट मैं आपको यहाँ पर दूंगा, ठीक है। फ्रेंड्स चैनल को Subscribe और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बता दूं स्कोर कार्ड में चेंजेस मिलेगा या नहीं मिलेगा, जो आपका नया रिजल्ट आएगा वो उसमें जो है स्कोर कार्ड में चेंजेस मिलेगा देखने को या नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं बिल्कुल भी आपको इस बात की हंड्रेड परसेंट आप टेंशन नहीं लीजिएगा, आपका जो स्कोर कार्ड है उसमें ज़रूर ही ज़रूर हंड्रेड परसेंट आपका जो है आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। जो आपका प्रीवियस वाला रिजल्ट रहा है, यानी कि जो अभी जो कैंसिल किया गया है उसको अकॉर्डिंगली उसमें रिजल्ट में ज़रूर आपको जो है Score Card में चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम चार पॉइंट्स जो ऐसे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट, उनके बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। जो इग्नोर क्वेश्चन है, ठीक है, वो इग्नोर क्वेश्चन मैटर जो है उसमें क्या चेंजेस देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, यानी कि कहने का तात्पर्य है कि जो इग्नोर क्वेश्चन सपोर्टेड आपको जो क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, और आपका जो मास्टर क्वेश्चन पेपर रेलवे द्वारा जारी किया गया था उसमें दो क्वेश्चन इग्नोर है, आपके में भी दो इग्नोर है, ठीक है। और यहाँ पर पेपर आपका जो है उसमें तीन दो क्वेश्चन इग्नोर है, लेकिन आपका जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है उसमें तीन क्वेश्चन इग्नोर है। आपके जो क्वेश्चन पेपर है उसमें तीन क्वेश्चन इग्नोर है, लेकिन जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है उसमें दो क्वेश्चन इग्नोर है। तो इन सभी को देखते हुए यहाँ पर हम देखेंगे कि जो आपका इग्नोर क्वेश्चन है उसमें अपडेट देखने को मिलेगा, चेंजेस देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। आगे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ जो आपकी नेक्स्ट पॉइंट हमारा रहेगा कि आंसर की में मिस्टेक। आंसर की में फ्रेंड्स आपने देखा होगा काफ़ी सारी मिस्टेक आपकी रही थी, ठीक है। तो इसके बारे में हम जानकारी लेंगे कि आपकी आंसर की में मिस्टेक क्या रहेगी, चेंजेस मिलेगा या नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर RRB adopted to a very new rule. यहाँ पर जो फ्रेंड्स आपको बता दूं रेलवे ने जो आपको एडॉप्टेड जो मार्क्स हैं उसके नए रूल को लागू किया है, वो क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आठ फरवरी को जो एग्जाम मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन हुए थे उसके बारे में भी फ्रेंड्स यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है, ठीक है। तो इन सभी चार पॉइंट्स के बारे में हम बारी बारी से देखेंगे क्या क्या इनका जो है आपके लिए अपडेट है और आपको एकदम प्रूफ के साथ इन सभी के बारे में मैं दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स चलिएगा शुरू करते हैं, वीडियो को देखते रहिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम सबसे पहला पॉइंट लेते हैं कि इग्नोर क्वेश्चन का मैटर कैसे क्या रहने वाला है, ठीक है। तो अगर फ्रेंड्स हम देखें मास्टर क्वेश्चन पेपर को अगर हम चेक करते हो तो यहाँ पर आप देखते होंगे क्वेश्चनों को रेलवे बोर्ड ने काफ़ी क्वेश्चनों को जो है मास्टर क्वेश्चन पेपर में कुछ क्वेश्चनों को जो है इग्नोर किया है, ठीक है। इग्नोर भी किया है, कुछ कैंडिडेट जो है ऐसे हैं, देखिए कुछ कैंडिडेटों के जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है उसमें जो है आपके कुछ क्वेश्चन जो है इग्नोर हैं, ठीक है। बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं वो अपना Score Card अगर चेक करते हैं, ठीक है, तो उसमें एक दो तीन क्वेश्चन जो है इग्नोर है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर हम आपको बता दें तो देखिए फ्रेंड्स अगर आपके जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है अगर उसमें ये एक क्वेश्चन इग्नोर हुआ है तो आपका जो Score Card है उसमें भी एक क्वेश्चन इग्नोर होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके मास्टर क्वेश्चन पेपर में दो क्वेश्चन इग्नोर है तो आपके Score Card में भी दो क्वेश्चन इग्नोर होने चाहिए। अगर आपके क्वेश्चन पेपर में मास्टर क्वेश्चन पेपर में तीन है तो इग्नोर क्वेश्चन, तो आपके Score Card में भी तीन स्कोर जो क्वेश्चन है इग्नोर होने चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। देखने आपने जब अपनी आंसर की चेक की होगी तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जो आपकी मास्टर की क्वेश्चन पेपर है रेलवे द्वारा जो पब्लिश किया गया था, अगर उसमें दो क्वेश्चन इग्नोर है तो आपके Score Card में जो है यहाँ पर एक क्वेश्चन इग्नोर होगा, तीन क्वेश्चन इग्नोर है आपके मास्टर क्वेश्चन पेपर में तो यहाँ पर दो क्वेश्चन आपको इग्नोर देखने को मिलेंगे अपने Score Card में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये है, तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जितने क्वेश्चन मास्टर क्वेश्चन पेपर में इग्नोर है उतने ही क्वेश्चन आपके जो है Score Card में आपके इग्नोर होने चाहिए।
तभी आपका ऐसे हिसाब से प्रोरेटेड मार्क्स जो है कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। आपको जो प्रो जो Score Card में जितने मार्क्स हैं, जितने इग्नोर नहीं है उतने नहीं हैं, जितने भी हैं उसी अकॉर्डिंगली आपको जो प्रोरेटेड मार्क्स है उसी को कैलकुलेट किया जाता है। और जो प्रोरेटेड मार्क है उसी के हिसाब से आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स जो है कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है, प्रोरेटेड मार्क के द्वारा। तो इसमें जो है डिफरेंस देखने को बहुत ज़्यादा छात्रों के लिए डिफरेंस देखने को मिलता होगा, ठीक है। आपका जो जैसे कि सपोर्ट डेट जो आपका पाँच तारीख को जो आपका रिजल्ट आया था, ठीक है, पाँच तारीख को जो रिजल्ट आया था उसमें जो अपने मास्टर क्वेश्चन पेपर में बहुत से छात्रों का अगर आपने दो क्वेश्चन को भी इग्नोर देखा होगा तो आपने Score Card में बहुत से छात्रों को ऐसा देखा होगा कि उनके Score Card में जो है एक क्वेश्चन इग्नोर है। किसी के जो पाँच तारीख को रिजल्ट आया उसमें तीन क्वेश्चन इग्नोर है मास्टर क्वेश्चन पेपर में, तो आपने जो Score Card है छात्रों का उसमें दो क्वेश्चन को इग्नोर देखा होगा, ठीक है। सो ये बहुत सारा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा जो आपको पाँच तारीख को रिजल्ट आया हुआ था, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहीं पर मैं आपको बता दूँ कि तो फ्रेंड्स आपका जो नंबर यहाँ पर कम हो रहा है, यानी कि जो इग्नोर क्वेश्चन कम हो रहा है, सपोज डेट यहाँ पर जो है आपके मास्टर क्वेश्चन पेपर में तीन क्वेश्चन इग्नोर है और आपके जो Score Card है उसमें दो क्वेश्चन इग्नोर है। तो इसी को सभी देखते हुए फ्रेंड्स यहाँ पर देखा जाए तो जो आपका Score Card में जो कम यहाँ पर इग्नोर क्वेश्चन कम हो रहे हैं, ठीक है, उसी में आपके जो है नॉर्मलाइजेशन मार्क्स जो हो रहे हैं वो इसी वजह से आपके जो है कम हो रहे हैं। और जो आपका इसी वजह से जो है बहुत से छात्र क्या होता है कि यहाँ पर जो है बहुत बहुत कम पॉइंट नंबर से भी कम रह जाते हैं आप कट ऑफ को क्वालिफाई करने में। लेकिन फ्रेंड्स अब बात की जाए कि जो आपका नया रिजल्ट है उसमें चेंज होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि नए रिजल्ट में यहाँ पर जरूर चेंज होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है मास्टर क्वेश्चन पेपर में जब तीन क्वेश्चन इग्नोर है तो हमारे क्वेश्चन Score Card में भी तीन क्वेश्चन इग्नोर होने चाहिए, ठीक है। तो इसी वजह से आपके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है वो कम हो रहे हैं, क्योंकि Score Card में यहाँ पर दो क्वेश्चन इग्नोर है, आपकी जो मास्टर क्वेश्चन पेपर में उसमें तीन क्वेश्चन इग्नोर है, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन कम इग्नोर हुआ, तो इसी वजह से आपके जो है नंबर जो है नॉर्मलाइजेशन मार्क्स वो कम हो रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि आपको जो है Score Card में सपोज डेट यहाँ पर मैं आगे बता दूं आपको कि यहाँ पर Score Card में आपका जो है एक क्वेश्चन इग्नोर है, ठीक है, और जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है उसमें दो क्वेश्चन इग्नोर है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम जो मार्क्स को और हम कैलकुलेट करते हैं तो मान लीजिए आपके तीस में से हम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, तीस मल्टीप्लाई हंड्रेड अपॉन नाइन्टी नाइन, यानी कि जो आपका एक क्वेश्चन इग्नोर है वो यहाँ पर हम नाइन्टी नाइन करते हैं। अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो कैलकुलेट करने के बाद थर्टी पॉइंट थ्री थ्री आपका आता है, ठीक है। अगर हम यहीं पर जो है दो क्वेश्चन अगर आपके यहाँ पर सपोज डेट यहाँ पर मास्टर क्वेश्चन पेपर में दो क्वेश्चन इग्नोर है, अगर आपके जो Score Card में भी दो क्वेश्चन इग्नोर है, अगर यहाँ पर हम नाइन्टी एट करते हैं, ठीक है, दो क्वेश्चन इग्नोर हम करते हैं, अठानवे यहाँ पर करते हैं, तो जो हम इसे कैलकुलेट जब हम करेंगे तो थर्टी पॉइंट सिक्स वन आएगा, ठीक है। यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दो क्वेश्चन इग्नोर है यहाँ पर, लेकिन हमारे Score Card में एक ही क्वेश्चन इग्नोर है, तो यहाँ पर आपका तीस पॉइंट तैंतीस आया। अगर ये मास्टर क्वेश्चन में दो क्वेश्चन इग्नोर है, हमने भी यहाँ पर अपने Score Card में दो क्वेश्चन इग्नोर करके अगर कैलकुलेशन की तो डिफरेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं पॉइंट और इसमें माइनस करते तो पॉइंट थ्री टू का यहाँ पर जो है आपके सामने डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। इसी अकॉर्डिंगली अगर आपके तीन क्वेश्चन मास्टर क्वेश्चन पेपर में इग्नोर है, अगर इस Score Card में भी आपके तीन क्वेश्चन इग्नोर है, तो यहाँ पर इसी तरह से आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो आपका जो पॉइंट थ्री टू का जो डिफरेंस आया है, तो फ्रेंड्स इन्हीं सबको देखते हुए फ्रेंड्स आपका जो Score Card है, ठीक है, आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है वो कम हो रहा है। इसी वजह से जितने भी छात्र हैं, बहुत से छात्र थर्टी, ठीक है, बहुत से ज़्यादा थर्टी पॉइंट थर्टी वन, बहुत से ज़्यादा पॉइंट थर्टी टू, तो ऐसे में बहुत से छात्र जो है नॉर्मलाइज जो आपकी कट ऑफ है वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सभी रीज़न है आपकी इग्नोर क्वेश्चन को मैटर यही करता है कि आपको जो है अगर मास्टर क्वेश्चन पेपर में कम है तो
तो फ्रेंड्स आपको जो नया वाला रिजल्ट जो घोषित होगा उसमें आपको ज़रूर यहाँ पर जो है डिफरेंस देखने को मिलेगा और इसमें करना भी चाहिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंस रखते हैं। अगर दो क्वेश्चन इग्नोर है तो यहाँ पर एक क्वेश्चन इग्नोर हो रहा है, यहाँ पर भी दो ही इग्नोर होने चाहिए। तो ये बहुत ज़्यादा मैटर रखता है अपने आप में आपके मार्क्स को बढ़ाने में, क्योंकि आपको पता है पॉइंट वन भी आपका इतना इंपॉर्टेंट है कंपटीशन लाइन में कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यही आपको कट ऑफ क्वालिफाई करवा देता है पॉइंट वन मार्क्स ही, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अगले पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स अगला पॉइंट्स हमारा है आंसर की में मिस्टेक को लेकर, ठीक है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं अगला पॉइंट की आंसर की में मिस्टेक, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगले पॉइंट्स की तरफ देखते हैं हम, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, देखिए इस आंसर की को लेकर जो आपकी रिजल्ट जारी की गई थी उसको लेकर बहुत से छात्र ऐसे हैं जो इस का दावा दावा कर रहे हैं कि जो आपके मार्क्स हैं वो, ठीक है, आंसर की के जो मार्क्स हैं आंसर की में वो एक दो क्वेश्चन जो है बिल्कुल ही गलत हैं, जो रेलवे बोर्ड ने उन क्वेश्चनों को बिल्कुल ही गलत आंसर दिया है, ठीक है, बिल्कुल ही गलत है जो क्वेश्चनों ने रेलवे बोर्ड ने जो है बिल्कुल गलत आंसर दिया है, लेकिन आपको आंसर की सही है, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जब आपने वो आंसर जो है दिए थे वो आंसर आपका सही है, लेकिन रेलवे बोर्ड ने उन क्वेश्चनों को बिल्कुल ही गलत बता दिया, ठीक है। आप तो आंसर तो सही लगा के आए, टिक करके आए, लेकिन रेलवे बोर्ड ने उन क्वेश्चनों को जो है गलत बता दिया। तो ऐसे में फ्रेंड्स आपको नज़र वहाँ पर देख नंबर अगर आप देखेंगे, देखिए रेलवे आप तो सही करके आए लेकिन रेलवे बोर्ड ने गलत कर दिया, रेलवे रेलवे बोर्ड की नज़र में गलत है, तो आपका जो मार्क्स है वो थोड़ा कम होगा ही होगा, क्योंकि नेगेटिव मार्क्सिंग है। नेगेटिव मार्किंग जो आपकी है वो वन अपॉन थ्री की नेगेटिव मार्किंग है। जब फ्रेंड्स आप रेलवे, देखिए आपसे मैटर नहीं करता कि आप क्या है, रेलवे बोर्ड इस चीज़ का डिसाइड करेगा कि उसकी नज़र में क्वेश्चन सही है या गलत है। अगर रेलवे बोर्ड की नज़र में क्वेश्चन गलत है तो आपका नंबर कटेगा, क्योंकि वन अपॉन थ्री की निगेटिव मार्किंग है। रेलवे बोर्ड को लगता है कि आपका आंसर सही है बिल्कुल, तो आपको नंबर मिलेगा। यही फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ऐसे बहुत से केसेस हैं, बहुत से छात्र ऐसे हैं वो इस चीज़ का फुली दावा कर रहे हैं कि यहाँ पर रेलवे बोर्ड ने इस चीज़ में जो है गलती की है, बहुत बड़ा
गलती किया है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपने पार्ट ए में भी देखा होगा, पार्ट बी में भी देखा होगा, बहुत से छात्र ऐसे हैं जो 0.3 से रह रहे हैं आप कट ऑफ क्वालिफाई करने में, 0.4 से रह रहे हैं कट ऑफ क्वालिफाई करने में, 0.5 से कट ऑफ क्वालिफाई करने में रह रहे हैं। तो यही सब रीज़न है कि रेलवे बोर्ड द्वारा आपने आंसर सही किया लेकिन रेलवे बोर्ड ने आंसर को जो है गलत बता दिया। तो बस यही सबसे बड़ी रीज़न यहाँ पर निकल कर आ रही है कि आपके जो मार्क्स हैं वो यहाँ पर कम हो रहे हैं और आप जो है जीरो पॉइंटों से जो है वहाँ पर कम रह जा रहे हैं क्वालिफाई करने में, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो आपके गलत जो आंसर की देने में रेलवे बोर्ड का उनका जो नंबर है वो कम तो होंगे ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए अगर आपको जो है रेल आपने आंसर को सही दिया लेकिन रेलवे बोर्ड ने गलत कर दिया तो वहाँ पर आपके नंबर जितने भी कम, सपोज that एक एग्जांपल के तौर पर मैं आपको बता देता हूँ कि सपोज that आपको जो है अगर वहाँ पर zero point five, zero point five zero, ठीक है, अगर कम हो रहे हैं रेलवे बोर्ड, लेकिन आपने जो सही क्वेश्चन दिया वो आंसर दिया वो तो सही दिया, लेकिन रेलवे बोर्ड की नज़र में आपका ये गलत है। तो बहुत से छात्रों ने जो है इस पर क्यूरी की कि हमारा जो आंसर रेलवे बोर्ड ने नेट का जो है आंस-, सही आंसर निकाल कर दिया, बहुत सी बुक्स कर दिया, तो रेलवे बोर्ड ने फिर भी इन क्वेश्चनों को जो है गलत माना है, ठीक है। अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर एक रख कर देखूं कि अगर आपका नेगेटिव में जो नंबर कट गए, आपको रेलवे बोर्ड की नज़र में गलत है क्वेश्चन, तो आपके zero point five zero number अगर कट गए, अगर वो क्वेश्चन सही है और आपने सही और रेलवे बोर्ड की नज़र में भी सही हो गया, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो छात्र 0.3, ठीक है, 0.4, 0.5 से नंबर कम रह रहे हैं, वो छात्र जो है कट ऑफ क्वालिफाई कर जाएंगे अगर उनका जो है रेलवे बोर्ड सही कर देता है क्वेश्चन तो, ठीक है। तो यही सब रीज़न है कि रेलवे बोर्ड में जो छात्र हैं बहुत से एलपी के, वो छात्र इस चीज़ को क्वालिफाई नहीं कर पाए और बहुत से छात्र पॉइंटों में रह गए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपका जो मार्क्स है वो बढ़ेगा। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, देखिए आपने क्वेश्चन को गलत किया लेकिन रेलवे बोर्ड की नज़र में धोखे से वो क्वेश्चन सही हो गया और आपको उस चीज़ का नंबर मिल गया। लेकिन अब जो नया रिजल्ट जो इश्यू किया जा रहा है, रिजल्ट जो चेक हो रहा है, रिजल्ट नया जो बनवाया जा रहा है स्कोर कार्ड आपका, उसमें जो है आपका ऑटोमेटिकली आपने क्वेश्चन गलत जो है गलत दिया है आंसर, लेकिन आपका जो क्वेश्चन सही रेलवे बोर्ड ने सही कर दिया, तो आपका वहाँ पर गलत आंसर देने पर आपका नंबर जो है वहीं से कम हो जाएगा। तो ऐसे में जो छात्र क्वालिफाई कर दिए हैं अभी वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, और जो छात्र को जो है सही, अ, रेलवे छात्रों ने आंसर सही किया है लेकिन रेलवे बोर्ड की नज़र में वो क्वेश्चन गलत है, तो अब जो छात्र हैं उनका नंबर जो है यहाँ पर, अ, सही कर दिया जाएगा और उनका जो है जो, अ, आपकी जो बॉर्डर मार्क्स सब थे point zero point point zero two marks से जो कम रह रहे थे छात्र, उन छात्रों को जो है क्वालिफाई कर दिया जाएगा। तो बस यही रहेगा। तो छात्र बाद में यही कहेंगे कि हम जो क्वालिफाई थे तो हमें डिस्क्वालीफाई कर दिया, ठीक है, हम डिस्क्वालीफाई तो हमें अब क्वालिफाई कर दिया। तो यही सब है, ठीक है। तो यही आपको जो है आपको चेंजेस देखने को मिलेगा अपने रिजल्ट में, जो नया रिजल्ट आपका इशू किया जाएगा, ठीक है। तो चलते फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा। तो फ्रेंड्स हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग आपके लिए पॉइंट है ये, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जब आपने आंसर की को देखा होगा, स्कोर कार्ड को जब आपने चेक किया होगा, तो उस टाइम पर जो है आपको जो है पाँच छः चार नंबर कम देखने को मिले होंगे, ठीक है, कि देखने को घट आपके नंबर जो है वो घट चुके होंगे, आपने ये देखा होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो आपके नंबर हैं, पहले जब ये रिजल्ट जो कोई एग्ज़ाम होता था, चाहे आपका ग्रुप डी का हो, ठीक है, या आपका जो railway A L P C B T one का रिजल्ट था, ठीक है, उस टाइम में जो रिजल्ट हो, होता था, उस टाइम में जो आपको ऐसे कंडीशन में क्वेश्चनों को इग्नोर कर दिया जाता था। लेकिन अब कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि देखिए इस क्वेश्चन के आंसर यहाँ पर बताया जा रहा है कि दो आंसर सही हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन के आंसर दो आंसर बताया जा रहा है कि यहाँ पर सही है। तो ऐसे में पहले जो होता था, अगर बहुत से छात्र ऐसे होते थे, अभी जो रिजल्ट आया है आपका पाँच तारीख वाला, उसमें किया गया है कि यहाँ पर दो क्वेश्चन आपके जो है दो आंसर सही है इस क्वेश्चन के, अगर आपने इन दोनों में से किसी एक पर भी टिक कर दिया तो आपको वहाँ पर उस जगह पर नंबर मिलता मिल गया है, ठीक है। लेकिन जो पहले होता था, तेईस तारीख वाले रिजल्ट आया जो आपका L P C B T two का, A L P group D का result, R R B group D का आपका रिजल्ट आया, A L P C B T one का रिजल्ट आया, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। उसमें ये था कि अगर आप जो है इन दोनों में से किसी एक पर भी टिक करके आए हैं तो उस टाइम आपका जो है नंबर काट लिया जाता था, ठीक है। तो अब यहाँ पर ऐसा रूल लाने की क्या ज़रूरत है कि यहाँ पर जो है देखिए ऐसा दो को दो आंसर दे ही दिए क्यों कि दो आंसर दोनों सही हों, ठीक है। तो ऐसे में जो छात्रों ने जो है नंबर कोई देखिए बहुत ज़्यादा डाउट रहता है कि हम इस पर टिक करें या इस पर टिक करें, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा वहाँ पर प्रेशर बन जाता है खुद के ऊपर कि कौन सा सही करें कौन सा सही नहीं करें, ठीक है। तो वहाँ पर जो है ग्रुप डी हो या सी बी टी वन हो, ठीक है, जो तेईस तारीख को आपका रिजल्ट घोषित हुआ था उसमें भी यहाँ पर जो है क्वेश्चन को इग्नोर कर दिया गया था ऐसी कंडीशन में, ठीक है। बहुत से छात्र ऐसे थे जो छात्रों ने जो है क्वेश्चन को छोड़ दिया था, जो गुरु आपका तेईस तारीख को रिजल्ट आया था उसमें, तो इसमें उस छात्रों को जो है आपको इग्नोर क्वेश्चन के नंबर भी मार्क्स थे वो मिल गए थे, ठीक है। लेकिन पाँच तारीख बाद रिजल्ट में ऐसा नहीं हुआ, अगर आपने इन दोनों में से किसी एक पर भी टिक कर दिया तब आपका नंबर यहाँ पर मिल गया था। लेकिन ये रूल आप मेरी समझ में आए, इस रूल को हटाना चाहिए और जो पहले वाला रूल था वही अपनाना चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाता है। वैसे एग्जाम में बैठने के बाद छात्रों को बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, तो ये दोनों को सही आंसर देखकर भी प्रेशर यहाँ पर हो जाता है छात्रों पर। तो जो आपका अब जो रिजल्ट है उसमें भी आपको थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि जिन छात्रों ने इन दोनों में से किसी एक पर टिक किया होगा उन छात्रों का नंबर यहाँ पर नहीं मिलेगा, नंबर उनका कट सकता है। और जो छात्रों ने इन पर जो किसी पर भी टिक नहीं किया होगा, ठीक है, ऐसी कंडीशन में जिन पर दो आंसर सही है तो उन छात्रों को इग्नोर क्वेश्चन का मार्क्स यहाँ पर मिल जाएगा और उनका मार्क्स यहाँ पर बढ़ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये है हमारा अपडेट, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट है। तो ऐसे में छात्रों को जो है यहाँ पर नंबर मिलने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे और उम्मीद है आपको ये रूल जो है हटा दिया जाएगा और पुराना रूल यहाँ पर लागू किया जाएगा।
तो फ्रेंड्स अगला हमारा पॉइंट है चौथा पॉइंट्स की जो आठ फरवरी को जिन छात्रों का रिजल्ट जो परीक्षा ली गई थी, ठीक है, तो देखिए किसी छात्र का देखिए मुंबई का जोन का जो था कुछ छात्रों का उस शिफ्ट का जो है कुछ सर्वर प्रॉब्लम होने के कारण, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम होने के कारण जो है दूसरी शिफ्ट को कैंसिल कर दिया था, तो उनका आठ फरवरी को ले लिया था। कुछ भोपाल के भी यहाँ पर छात्र थे, उनका रिजल्ट जो है एग्ज़ाम कैंसिल करके उस दिन दूसरे दिन को एग्ज़ाम लिया गया था आठ फरवरी को। तो ऐसे में जो छात्र हैं उनको जो है सपोज डेट अगर किसी इक्कीस बाईस तारीख को रिजल्ट कैंसिल किए, एग्ज़ाम कैंसिल किया गया था, ठीक है, तो उनको अगर इस हिसाब से देखा जाए, उनको इस हिसाब से नंबर कैलकुलेट कर रहे हैं कि इक्कीस बाईस के हिसाब से, तो वो Fail कर जा रहे हैं। अगर हम आठ फरवरी वाले छात्रों को देखें, आठ फरवरी के हिसाब से नंबर को उनको कैलकुलेट किया जाए तो क्वालिफाई कर रहे हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जो है जब हमने आठ फरवरी को एग्ज़ाम दिया तो हमारा आठ फरवरी जैसा ही यहाँ पर जो है नंबर मिलना चाहिए, ना कि हमारे जो पहले नंबर जो पेपर था उस दिन का, ठीक है। तो ये सभी बहुत बड़ा अपडेट है छात्रों के साथ। यहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा जो है चेंजेस हुआ है, छात्रों के साथ यहाँ पर भी थोड़ा अन्याय हुआ है। तो इन सभी में आपको उम्मीद है देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो रिजल्ट आपका नया वाला आएगा, ठीक है, उसमें सभी कुछ इन चारों पॉइंटों को देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये सभी थे चार सॉलिड अपडेट आपके लिए। तो मैं ये अपडेट्स आपके लिए देना चाह रहा था। तो मैं उम्मीद करूंगा फ्रेंड्स आपको जो अपडेट है चारों बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। अगर इससे रिलेटेड भी और कोई दिक्कत प्रॉब्लम होती तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, चाहे railway group D, L P, N T P C, कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।